राजनांदगांव जिले के डोंगरगढ़ में प्रज्ञागिरी ट्रस्ट समिति द्वारा उनतीसवां अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध सम्मेलन का आयोजन किया गया। इस मौके पर बौद्ध अनुयायियों ने भगवान गौतम बुद्ध के आदमकद प्रतिमा के समक्ष पूजा अर्चना कर विश्व शांति के लिए प्रार्थना की। इस सम्मेलन में पूर्व की भांति सामाजिक समरसता के अनुरूप बुद्ध वंदना और परित्राण पाठ किया गया। कोरोना संक्रमण के कारण विदेशी मेहमान नहीं आए, किंतु छत्तीसगढ़ के अलावा मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र के भंदत भंते के साथ इस कार्यक्रम के साक्षी बने। पूर्व में यहाँ चीन, जापान और तिब्बत के बौद्ध अनुयायी उपासक उपासिका शामिल होते रहे हैं। बौद्ध समाज के सदस्य एवं राजगामी संपदा न्यास के अध्यक्ष विवेक वासनिक ने बताया कि धम्म गुरु भंदत संघ रत्न मानके और धम्म सेना नायक नागार्जुन सुरई शशई की अगुवाई में विश्व शांति के लिए पूजा अर्चना की गई।
से हम ये कार्यक्रम कर रहे हैं और इस वर्ष भी बहुत ही शांतिपूर्ण ढंग से ऊपर पूजा अर्चना की गई भदंत संघरत्न मानके के सानिध्य में, उनके आतिथ्य में और मार्गदर्शन में और धम्म प्रवचन भी हुए। ये विश्व शांति के लिए यहाँ पर ये जो पहाड़ी है प्रज्ञागिरी, ये पूरा संदेश देती है शांति का। कोरोना काल के पिछले दो वर्षों में हम लोगों ने नहीं कर पाया, लेकिन इस वर्ष थोड़ा सा ढील मिला तो हम लोगों ने किया।
इस मौके पर धम्म गुरु भंदत सुरई सशई ने बौद्ध उपासकों से भगवान गौतम बुद्ध के पंचशील त्याग तपस्या को आत्मसात करने तथा सच्चाई के मार्ग पर चलने का आह्वान किया। इस दौरान सांस्कृतिक कार्यक्रमों का भी आयोजन किया गया।